नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी? DSSSB को लेकर के एक अपडेट है और उस अपडेट में एक वैकेंसी की कैंसिलेशन से रिलेटेड है। अब कैंसिलेशन क्यों हुआ है वो मैं आपको बताता हूं। क्या यहां पर कोई दूसरा काम भी किया जा सकता था, उससे संबंधित भी एक रिक्वेस्ट है और उससे संबंधित एक बात है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, और आप भी इसके ऊपर अपनी क्या प्रतिक्रिया रखते हैं उसको आप कमेंट्स में ज़रूर लिखिएगा। यहाँ पर एक वैकेंसी है जो कि टीचिंग से संबंधित है, इसलिए स्पेशली मैं बता रहा हूँ। कैंसिलेशन नोटिस है, यानी कि उस वैकेंसी को ही रद्द कर दिया गया है। कौन सी वैकेंसी है? अभी रिसेंट है, पीजीटी म्यूजिक की आई थी NDMC New Delhi Municipal Corporation में, एडवर्टीजमेंट नंबर पाँच दो हज़ार चौबीस। पीजीटी म्यूजिक की वैकेंसी आई थी जिसके अंदर एक वैकेंसी थी, एक वैकेंसी थी ओबीसी कैटेगरी के अंदर जो कि एक्सक्लूसिवली रिजर्व्ड थी डिफरेंटली एबल्ड पर्सन के लिए, पीडब्ल्यूडी के लिए थी। पीडब्ल्यूडी के लिए वैकेंसी थी, एक पोस्ट थी। और कैंसिलेशन के पीछे कारण यह है कि hereby cancelled as no candidate has applied, किसी भी कैंडिडेट ने इस एक पोस्ट के लिए अप्लाई नहीं किया। क्या कारण हो सकता है? कारण ये हो सकता है कि शायद कोई भी डिफरेंटली एबल्ड इस पोस्ट के लिए राजी ना हो, या फिर कोई डिफरेंटली एबल्ड कैंडिडेट हो ही ना जो कि इस क्वालिफिकेशन को रखता हो। चांसेस कम है, कहीं ना कहीं कोई ना कोई तो होगा ही, लेकिन वैकेंसी कम है तो किसी ने अप्लाई नहीं किया होगा। लेकिन सवाल यहां पर यह बनता है कि जब आपके पास एक वैकेंसी है, किसी ने अप्लाई नहीं किया, तो क्या कोई ऐसी व्यवस्था हो सकती है कि कैंसिलेशन करने का कारण तो पता चल गया कि हाँ भाई किसी भी कैंडिडेट ने अप्लाई नहीं किया, क्या यहां पर ऐसा हो सकता था कि इसको एक सामान्य वैकेंसी के तौर में कन्वर्ट कर दिया जाता ताकि बच्चों का नुकसान नहीं होता, जो बच्चे कहीं ना कहीं एक व्यक्ति के लिए रिजर्व करी गई है पीडब्ल्यूडी के लिए, तो हमारे हमारे दिव्यांगजन साथी जब वहां पे पहुंचेंगे वो भी बहुत बहुत बेहतर काम करेंगे। लेकिन अभी तो नहीं है। अब वैकेंसी आई, कैंसिल हो गई, अब कितने लंबे के समय के बाद दोबारा होगी और तब भी कोई अप्लाई करेगा कि नहीं करेगा, इसकी कोई गारंटी तो है नहीं। तो ऐसे में इतने समय तक वह एक शिक्षक जो बच्चों के साथ काम कर सकता था वो तो अब काम नहीं कर रहा। तो क्या कोई ऐसी व्यवस्था नहीं होनी चाहिए कि भाई एक इस तरह के जब कोई स्थिति आए और जब कोई भी कैंडिडेट अप्लाई अप्लाई ना करे तो उसको सामान्य रूप से दिखा करके सामने रखी जाए, और एक कुशल कैंडिडेट, सभी कुशल हैं, हर एक व्यक्ति कुशल है, लेकिन एक कुशलता को और मौका दिया जाए और बच्चों का नुकसान किसी भी तरीके से ना हो, इस चीज को प्रमोट किया जाए। इसको लेकर के आपकी क्या राय है? क्या इस तरीके से वैकेंसीज का कैंसिल होना एक ऐसे देश में जहां पर एक एक वैकेंसीज के लिए लोग फाइट कर रहे हैं, क्या ये सही है? आपको क्या लगता है? आप अपने विचार को कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। मेरा विचार ये कहता है कि देखिए, वैकेंसी अलग-अलग पोस्टों के लिए रिजर्व तो है, लेकिन ये सही नहीं है। आज इसको पे इससे हम पे कोई खास प्रभाव नहीं पड़ रहा, कारण वैकेंसी एक थी और हमसे संबंधित भी नहीं है। लेकिन जब हमसे संबंधित किसी वैकेंसीज के साथ ऐसा होगा तो वाकई दिल में चोट लगेगी और ज़रूर लगेगी।
तो ऐसा ज़रूर इसके ऊपर एक बार चिंतन की बात है। आपको क्या लगता है DSSSB को टैग करते हुए कमेंट को ज़रूर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार होगा। ठीक है, बाकी DSSSB के बाकी एग्जाम्स के अपडेट के लिए मेक श्योर कि आप चैनल के साथ जुड़े हुए हैं। MENTORS 36 एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके रखिए और अपने बैच में जाइए, पढ़ाई कीजिए। See you next one, bye bye, take care.